प्रधानमंत्री Narendra modi पिछले एक महीने में पांच बार Bihar आ चुके हैं। गृह मंत्री Amit shah पिछले एक महीने में दो बार Bihar आ चुके हैं और लगातार ये परिवारवाद पे हमला कर रहे हैं, भ्रष्टाचार पे हमला कर रहे हैं, कितने लोगों को शौचालय दिया उसके बारे में बता रहे हैं, कितने लोगों को फ्री में पाँच किलो राशन दिया उसके बारे में बता रहे हैं, कितने लोगों को मुद्रा योजना द्वारा लोन दिलवाया उसके बारे में बात कर रहे हैं और इन्होंने पाकिस्तान को कैसे कैसे आंख दिखाया है उस बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन एक बार भी ये लोग Sahara India पे एक बार भी बात नहीं कर रहे हैं। और Bihar में तो खैर मात्र चार बार आए हैं, लेकिन पूरे भारत भर में अगर कहा जाए तो पूरे भारत भर में प्रधानमंत्री Narendra modi, गृह मंत्री Amit shah, राजनाथ singh और तमाम केंद्रीय मंत्री रैली पर रैली कर रहे हैं। लेकिन देश के किसी भी कोने के किसी भी रैली में इन लोगों ने Sahara India पर मुंह सिल लिया है और Sahara India वाले मुद्दे पे एक शब्द तक नहीं बोला। आखिर क्या Sahara India का पैसा जो कि Sahara India ने सेबी को पच्चीस हजार करोड़ रुपए जमा कराए थे, क्या वो पच्चीस हजार करोड़ रुपए बीजेपी चुनाव प्रचार में खर्च कर रही है? क्या इलेक्ट्रोल बॉन्ड के जरिए ढाई सौ करोड़ रुपया जो बीफ कंपनियों से लिया गया, यानी कि जो कंपनी गाय काट करके भैंस काट करके बेचती है, उससे ढाई सौ करोड़ रुपया चंदा लिया, क्या प्रधानमंत्री Narendra modi की पार्टी Sahara India में गरीब लोगों के जमा पैसे से चुनाव प्रचार कर रही है? और इस पाँच से आठ मिनट की रिपोर्ट में हम तमाम बातें आपको बताने जा रहे हैं। और एक चीज और आपको बताते चले कि Sahara India में गरीब लोगों का पैसा जमा है और गरीब लोगों को खून के आंसू रुलाने वाले प्रधानमंत्री Narendra modi हो या फिर Amit shah हो, इन लोगों ने कैसे धोखा किया है। और आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा और आप लोगों से विनती है कि इस वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि हमारे एक हल्ला करने से, हमारे एक चिल्लाने से कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आप लोगों का अगर सहयोग अगर मिलता है, आप लोग अगर ज़्यादा से ज़्यादा अपने से जुड़े फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो का link अगर शेयर करते हैं और हमारी बात अगर कहीं प्रधानमंत्री Narendra modi तक पहुंचाने में मदद करते हैं, तो हो सकता है कि प्रधानमंत्री Narendra modi ने जो अपने मुंह पर टाका लगवा लिया है, अलीगढ़ का ताला लगवा लिया है, शायद उसे खोल ले और कुछ इस पर बयान दे दे।
नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोगों को सहृदय धन्यवाद। अब वापस आते हैं अपनी खबर पर, और ये आदरणीय प्रधानमंत्री Narendra modi जी को संबोधित करके हम उन लाखों लोगों की आवाज़ को पहुंचाने का एक छोटा सा प्रयास कर रहे हैं, जिन लाखों लोगों का करोड़ों रुपए, हजारों करोड़ों रुपए Sahara India में फंसा हुआ है और खून के आंसू रोने पर विवश है। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री Narendra modi जी, आप अपनी हर चुनावी रैली में कहते हैं कि हमने राम मंदिर बनवाया, तो सबसे पहले इसी पर बात कर लेते हैं कि राम मंदिर बनाने का आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिया था। आप उस समय प्रधानमंत्री थे, आपसे मांग किया जा रहा था कि आप संसद में अध्यादेश लाकर राम मंदिर बनने का रास्ता साफ कीजिए, लेकिन आपने अध्यादेश नहीं लाया, इसीलिए राम मंदिर बनने का क्रेडिट आप नहीं ले सकते हैं, बल्कि महामहिम न्यायाधीश महोदय को जाता है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को इसका क्रेडिट जाता है कि जिनके आदेश पर राम मंदिर, हमारे आराध्य प्रभु श्री राम के मंदिर बनने का रास्ता प्रशस्त हुआ और उसके बाद भव्य राम मंदिर का निर्माण कार्य शुरू हुआ। राम मंदिर बनाने के लिए हर घर से चंदा दिया गया। जिस लोगों के पास जितनी औकात थी, जितनी हैसियत थी, किसी ने पचास रुपया, किसी ने सौ रुपया, किसी ने पाँच सौ रुपया, तो जिसको भगवान ने करोड़ों दिया है उसने करोड़ों दिया। और ये भारतवासियों के तमाम सनातनियों के चंदे पर राम मंदिर बना है। आप अपने पिता का जमीन बेच करके कोई राम मंदिर नहीं बनवाए हैं, इसके लिए आप इसका क्रेडिट जो ले रहे हैं वो गलत ले रहे हैं। दूसरी बात कि आप कहते हैं कि हम बहुत बड़े ही सनातनी हैं, हिंदू हैं, तो आपको इस बात का भी जवाब देना चाहिए कि ढाई सौ करोड़ रुपया आपने चंदा लिया है, आपकी पार्टी ने चंदा लिया है बीफ कंपनियों से, और उन बीफ कंपनियों से, फैक्ट्रियों से जो कि गाय और भैंस काट करके बेचती है। अब जरा इस बात का आप अंदाज़ा लगाइए कि ढाई सौ करोड़ रुपया जो गाय भैंस काटने वाली कंपनी ने दिया होगा वो कितना हजार करोड़ रुपया कमाती होगी हमारी गौ माता की हत्या करके। अब एक चीज़ और जानिए कि देख लीजिए कि गाय का जो कीमत है अगर देखा जाए तो ऐसे तो पचास हजार में भी मिलता है, सत्तर हजार में भी मिलता है, दस हजार में भी मिलता है, लेकिन एक एवरेज अगर कीमत अगर आकी जाए तो एक गाय की कीमत बीस से पच्चीस हजार होती है। और गाय जो बूढ़ी हो जाती है, जो दूध नहीं दे पाती है, उन गायों को बीफ कंपनियां खरीद करके उसे काटने का काम करती है और उसके बाद उसका चिकन आप मटन जो है वो बाजार में बेचा जाता है। तो जरा सोचिए कि कितनी हजारे हजार गाय कटी होगी तब 250 करोड़ रुपया आया होगा। और वो 250 करोड़ रुपया आप चुनावी चंदा लेकर के आप चुनाव प्रचार कर रहे हैं। आप तीसरी बार प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, लेकिन आपको थोड़ा भी शर्म नहीं आता है कि Sahara India के मालिक सुब्रत राय ने सेबी के आदेश के बाद पच्चीस हजार करोड़ रुपया जो सेबी के अकाउंट में डाला था, आप लोग इतने बेशर्म हो चले हैं कि अब गाय का तो खून चूस ही रहे थे, बीफ कंपनियों से चंदा ले ही रहे थे, उन लाखों गरीब मजदूरों का भी आप लोग खून चूस रहे हैं और पच्चीस हजार करोड़ रुपया ऐसे डकार गए हैं जैसे कि कोई स्प्राइट पी करके डकार भी नहीं मारता है। ठीक उसी प्रकार से आप लोगों को दैत्य की संज्ञा दी दी जा सकती है। आप लोग एक राक्षस से भी गए गुजरे हैं जो कि लाखों लोगों को रुलाने का काम कर रहे हैं। आप परिवारवाद पर बहुत ही बड़ा आप आकर के राजा हरिश्चंद्र की तरह बयान देते हैं कि आखिर परिवारवाद हर एक पार्टियों में है, हमारी पार्टी जो है दूध की धुली हुई है। तो जरा ये भी बता दीजिए कि नवादा लोकसभा क्षेत्र से जो विवेक ठाकुर चुनाव लड़ रहा है उसके पिता का क्या नाम है? क्या वो सीपी ठाकुर केंद्र सरकार में स्वास्थ्य मंत्री नहीं रहा है? और ऐसे ऐसे तमाम लोग हैं। आपने चिराग पासवान को आप तरजीह देते हैं। चिराग पासवान कौन है? परिवारवाद की उपज है, वो रामविलास पासवान का बेटा है। आज उसी जमुई से चिराग पासवान के जीजा को टिकट दिया गया है, यानी कि कभी जीजा को दे दो, कभी बहनोई को दे दो, कभी बहन को दे दो, और आपका तो कोई है नहीं, आपकी ना पत्नी है, अब पत्नी को आपने छोड़ दिया, आपका न साला है, न बेटा है, न पुतोह है, तो आप कहाँ से दीजिएगा? लेकिन आपके अगल बगल वाले अपना बेटा पुतोह पर पुतोह फुफेरी बहन और मौसी सबको टिकट दे रहे हैं, तो जरा इस पर भी बयान देना चाहिए। आप दूसरे का जो कर रहे हैं, माने चलनी दूसरे सूप के, ऐसा होता है क्या प्रधानमंत्री जी, आदरणीय प्रधानमंत्री जी, ऐसा होता है क्या? आप जो पच्चीस हजार करोड़ रुपया जो गरीब लोगों का डकार गए हैं और नाम भी नहीं लेते हैं, कौन कहता है कि जिसका परिवार वाला होता है वही चोरी करता है, वही पाप करता है? इस दुनिया में ऐसे लाखों लोग हैं जिनका कोई देखने वाला नहीं है, खाने वाला कोई नहीं है, वो मर जाएंगे तो पैसा का क्या होगा, उसका कोई ठिकाना नहीं है, फिर भी वो लोग पाप करने से बाज नहीं आते हैं। आप कहते हैं कि हमने देश से गरीबी मिटा दिया, चलिए ठीक है मान लेते हैं, फिर देश के 80 करोड़ लोगों को 5 किलो फ्री राशन देने की जरूरत क्या पड़ गई? यानी कि हमारे देश में 80 करोड़ लोग गरीब हैं, तभी तो आप 5 किलो फ्री का राशन दे रहे हैं। उसके बाद एक चीज़ और बता दीजिए कि एक सौ पचहत्तर हजार करोड़, ये कोई छोटा मोटा आंकड़ा नहीं है।
देश की जितने भी प्रधानमंत्री आपसे पहले हुए, यानी कि देश में 75 साल में दूसरे प्रधानमंत्रियों ने जितना कर्ज लिया उससे 10 गुना ज़्यादा कर्ज आपने मात्र 9 साल में ले लिया। एक सौ पचहत्तर हजार करोड़ का कर्ज जो विदेशी कर्ज जो भारत पर है, और प्रत्येक व्यक्ति पर अगर देखा जाए तो लाखों रुपए का कर्ज बैठता है। आप तो कर्जा लेके मर जाइएगा, लेकिन ये तो चुकाना पड़ेगा टैक्स के रूप में हम भारतवासियों को, हमको भी तो चुकाना पड़ेगा ना भाई। जब भारतीयों पर कर्ज है तो भारतीय तो हम भी है। उसके बाद आप कहते हैं कि हम दरअसल दो करोड़ रोजगार देंगे। आपने कहा था, आपने कहा था कि हम दो करोड़ लोगों को हर साल रोजगार देंगे। दो करोड़ तो बहुत दूर की बात है, बीस लाख लोगों को भी दस साल में रोजगार नहीं मिला। आप दिखाते हैं कि पाकिस्तान को हम आंख दिखा दिए, चीन को आंख दिखा दिए, आ घर में आदमी भूखे मर रहा है, आप पाकिस्तान को चीन को आंख दिखावे चल रहे हैं। आप राम मंदिर बनाने का क्रेडिट लेते हैं। हाँ, धारा तीन सौ सत्तर आपने हटवाया, एकदम मानते हैं। आपके आने से हिंदुत्व मजबूत हुआ, इस बात को मानते हैं। आप हिंदुत्व के लिए एकदम खड़े रहते हैं, इस बात को मानते हैं। और तमाम हिंदू, तमाम सनातनी आपके इसके लिए आपका सदैव आभारी रहेगा। आपके पुण्य के लिए अगर हम आभारी हैं तो आपने जो पाप किया है, आपने जो कुकर्म किया है, उसके लिए भी आपको गाली खाने का हक बनता है। और भारत की तमाम जनता जिनका भी पैसा Sahara India में फंसा हुआ है, आपको पता है प्रधानमंत्री जी, आप कहते हैं हम चाय वाला का बेटा है। अरे आप चाय वाला का बेटा नहीं है, आप लगता है फाइव स्टार होटल में जो चाय बनाता था उसका बेटा है। क्योंकि अगर आप चाय वाले के बेटे रहते तब आपको अगर पता रहता कि जो गरीब लोग जो रिक्शा ठेला, Sahara India में पैसा कौन जमा किया, Sahara India में पैसा कौन जमा किया? Sahara India में पैसा जमा करता था जो गरीब व्यक्ति था, जो पाँच हजार दस हजार रुपया महीना कमाता था, जो व्यक्ति रिक्शा ठेला चलाता था, मजदूरी करता था, वो व्यक्ति Sahara India में पैसा जमा करता था। और उन गरीबों का खून चूस करके आपको क्या लगता है कि आप चार सौ पार कर जाएंगे? जी नहीं। देश में जो बेरोजगारी है, देश में जो महंगाई है, आप पहले प्याज का माला पहन करके स्मृति ईरानी घूमती थी, गैस का दाम ग्यारह सौ रुपया हो गया माननीय प्रधानमंत्री जी, और आप चश्मा पहन करके जो घूमते रहते हैं, कभी धूप वाला चश्मा, कभी पावर वाला चश्मा, और कभी दाढ़ी बढ़ा करके स्टाइल में, वो सब छपरी स्टाइल नहीं चलने वाला है। देश के लिए भी आपको कुछ करना पड़ेगा। आप सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान और चाइना दिखाते हैं, यानी बाहरी बाहरी दिखाते हैं, लेकिन आप कभी नहीं बताते हैं कि देश के पर आपने एक सौ पचहत्तर हजार करोड़ का कर्ज कर लिया। और जिन लोगों को मेरी बात पर थोड़ा भी संदेह हो, गूगल कर लीजिएगा, आपको सारी जानकारी आजकल तो गूगल पे उपलब्ध है। और माननीय प्रधानमंत्री जी, जाते जाते आपसे यही कहना चाहेंगे कि आपके मुंह पर आप कहते हैं मेरा छप्पन इंच का सीना है, तो आप किस डर से Sahara India पर एक शब्द तक नहीं बोल रहे हैं? Sahara India का पैसा आप कब दीजिएगा, जरा ये भी बता दीजिए। और तमाम दर्शकगण से अनुरोध करेंगे कि इस वीडियो को इतना ज़्यादा शेयर कीजिए, आप प्रधानमंत्री से प्यार करते होंगे, हम भी करते हैं, हम भी अपना बच्चा से प्यार करते हैं, आप भी अपना बच्चा से प्यार करते हैं, लेकिन बच्चा जब गलती करे तो दो चार लाख उसको जरूर दीजिए ताकि औकात में रहे, कंट्रोल में रखना बहुत जरूरी होता है। और प्रधानमंत्री जी भी वही बच्चे हैं जो कि गलती कर रहे हैं और दो चार लाख देने की जरूरत अब आ पड़ी है, सवाल पूछने की जरूरत अब आ पड़ी है कि आखिर Sahara इंडिया का पैसा आप लोगों ने क्यों पचा लिया। पच्चीस हजार करोड़ रुपया जो Sahara इंडिया का जो सेबी को दिया गया, वो पैसा सेबी ने क्या कर दिया? क्योंकि तमाम सेबी हो, ईडी हो, सीबीआई हो, सब आपके कब्जे में है। आप तो सबका चाबी लेकर न घूमते हैं प्रधानमंत्री जी, तो तनी तलवा खोलिए, आप पच्चीस हजार करोड़ है उस सबको वापस करा दीजिए। और गृह मंत्री Amit shah जी खा खा करके इतना मोटा गए हैं, फ्री का धन खा करके, आ कहे थे आकर के कि छः महीना में सबका पैसा वापस हो जाएगा। आई लगता है कि पच्चीस हजार करोड़ रुपया Amit shah डकार गए हैं। देखिए Amit shah जी को परिवारवाद पे बोलते हैं, अपना बेटा को क्या बना दिए हैं, जिसको एक चपरासी का भी नौकरी मिलना बड़ा मुश्किल होता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर जरूर करें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।